हेलो एवरीवन, मैं हूं Jayesh Rajgor और स्वागत है आप सभी का इस नए इंटरेस्टिंग यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का economics new syllabus और ये है economics के इस साल के सिलेबस का सबसे आसान चैप्टर forms of market, यानी चैप्टर नंबर फाइव का लेक्चर नंबर फाइव। जी हाँ दोस्तों, सबसे आसान चैप्टर है, पांच ही वीडियोस में पूरा चैप्टर खत्म है। सभी फीचर्स अगर आप अच्छे से पढ़ लेते हैं perfect competition के, monopoly के, ओलिगोपॉली के, और आज के इस वीडियो में जो हम पढ़ने जा रहे हैं monopolistic competition, इतने अगर आप आंसर्स कर लेंगे ना तो आप इस चैप्टर से जुड़े हुए सभी सात से आठ मार्क के लिए इसका जो वेटेज है बोर्ड एग्जाम के लिए वो पूरे मार्क्स आप ला सकते हैं। तो जरूर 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 एक बार बिंज वॉच कीजिएगा इन पांचों ही वीडियोस को और कमाल कर दीजिएगा आप एग्जाम के अंदर लिख करके। अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो जरूर अच्छे मार्क्स लाएंगे। अगर आप नए हैं तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, क्योंकि यहां आपको लगातार ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहेंगे। अगर आप नए हैं तो जरूर प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, वहां आपको चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जब बात करते हैं हम मार्केट की, तो इम्परफेक्ट कंपटीशन के अंदर हमने देखा था monopoly, ओलिगोपॉली और monopolistic competition. आज हम बात करने जा रहे हैं monopolistic competition की। देख सकते हैं आप classification on the basis of competition, और इसमें perfect competition हमने कर लिया है, इम्परफेक्ट के अंदर monopoly, ओलिगोपॉली हमने कर लिया है, और आज का वीडियो जो है पूरी तरह से डेडिकेटेड है monopolistic competition को। जी हाँ दोस्तों, फर्क काफी छोटा सा है। हमने monopoly में देखा था सिंगल सेलर, ओलिगोपॉली में फ्यू सेलर्स, और आज जो हम बात कर रहे हैं मोनोपोलिस्टिक की, ये मॉडर्न डे वर्ल्ड का उभरता हुआ मार्केट है। ये आजकल के दौर का मार्केट है जहां पर हम देखते हैं fairly large number of buyers and fairly large number of sellers. यहां पर बहुत ज्यादा भीड़ नहीं है perfect competition की तरह, लेकिन एकदम कम भी नहीं है monopoly की तरह। यहां पर सिंगल सेलर नहीं है, यहां पे बहुत ज्यादा सेलर्स भी नहीं है, लेकिन fairly large number of sellers हैं, और इसीलिए कोई एक सेलर या कोई एक बायर डायरेक्टली पूरे मार्केट को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता। ये आज का दौर है। आप देखते हैं कई दुकानें आसपास, आप देखते हैं कई मोबाइल फोन की शॉप्स एक के बाद एक, एक के बाद बगल में एक, इसके अलावा आप देखते हैं कई कपड़ों की दुकानें एक के बाजू में एक एक। तो ये जो है ना, ये है modern day market monopolistic competition, और इसी की आज हम बात करने जा रहे हैं। दोस्तों, जब बात आती है मोनोपोलिस्टिक की, तो याद रखिए it is a very realistic market in nature. In this market there are some features of perfect competition and some features of monopoly acting together. यानी यहां पर दोस्तों कुछ फीचर्स ऐसे हैं जो monopoly के हैं और कुछ फीचर्स perfect competition के भी हैं।
यहां ई ए चेम्बरलिन भाई साहब कहते हैं कि भाई monopolistic refers to competition among a large number of sellers producing close but not perfect substitutes. ये लाइन जो है ना, यही बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे अंडरलाइन कर लीजिएगा। Close but not perfect, close but not perfect, close but not perfect. जी हां दोस्तों, क्लोज है बट नॉट परफेक्ट सब्स्टिट्यूट, यानी बहुत सारी डिटर्जेंट की टिकिया है, बहुत सारी साबुन है, अलग-अलग पैकेट में अलग-अलग रंगों के मिलते हैं, काम सबका एक ही है, लेकिन भैया क्लोज हैं, परफेक्ट सब्स्टिट्यूट्स नहीं है, क्योंकि पैकेजिंग सबकी अलग है, डिजाइन सबकी अलग है, कुछ खास एक आध फीचर किसी में अलग होगा। तो ये बात है monopolistic competition की। चलिए आज नजर डालते हैं फीचर्स ऑफ monopolistic competition पर। उम्मीद करता हूं ये लाइन आपने लिख ली होगी, producing close but not perfect substitute, यानी दुकानें तो बहुत सारी हैं, मोबाइल की हो सकती हैं, कपड़े की हो सकती हैं या किसी और प्रोडक्ट की, दुकानें बहुत सारी हैं, सबके पास प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं, लेकिन थोड़े से हटके, थोड़े से एक दूसरे से अलग। कपड़े की दुकानें बहुत सारी हैं, किसी के पास कुछ ब्रांड है, किसी के पास कुछ ब्रांड है। तो ये चीजें जो है monopolistic competition में देखी जाती हैं। बात करें फीचर्स की दोस्तों, तो कुल मिलाकर के सेवन फीचर्स, सात इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं monopolistic competition के, और ये सात फीचर्स जो है जरूर नोट डाउन कीजिए। Fairly large number of sellers, fairly large number of buyers, यानी बहुत ज्यादा भी नहीं बहुत कम भी नहीं, फेयर अमाउंट ऑफ सेलर्स और फेयर अमाउंट ऑफ बायर्स हैं। इसके अलावा प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन, ये एक अहम और इंपॉर्टेंट फीचर है दोस्तों, क्योंकि प्रोडक्ट अलग है, थोड़ा सा दूसरे प्रोडक्ट से क्लोज है बट परफेक्ट सब्स्टिट्यूट नहीं है। Free entry and free exit की यहां पर बात होती है। इसके अलावा सेलिंग कॉस्ट जो है बहुत मायने रखता है कि भैया दुकानदार बेचेगा कितने में। इसके अलावा क्लोज सब्स्टिट्यूट्स हैं, कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रुप, ये हैं कुल मिलाकर के सात पॉइंट्स। चलिए हर पॉइंट को बारीकी से समझ लेते हैं। दोस्तों यहां बात करें सबसे पहले दो पॉइंट्स की, तो fairly large number of sellers और fairly large number of buyers. तो जैसा कि मैंने बताया यहां पर monopoly से ज्यादा सेलर्स हैं। monopoly में तो सिंगल सेलर होता है, एक ही होता है, ओलिगोपॉली में फ्यू सेलर्स होते हैं, लेकिन यहां पे perfect competition जितना लार्ज भी नहीं है, monopoly जितना कम भी नहीं है, एक डिसेंट अमाउंट ऑफ सेलर्स यहां पर मिल जाएंगे। In monopolistic competition the number of sellers is large comparatively, it is less than that of perfect competition, यानी monopoly से ज्यादा है लेकिन perfect competition से कम है। Due to this reason sellers behaviour is like monopoly, यानी कोई कस्टमर आके ज्यादा पटेली करेगा, बोलेगा भैया और कम करो भाव, और कम करो भाव, और कम करो, तो भैया हमारा जो सेलर है वो बोलेगा भाई इससे ज्यादा नहीं परवड़ेगा, आप दूसरी दुकान में निकल लो। और यही बिहेवियर जो है ये monopoly की तरह नजर आता है, क्योंकि भाई परवड़ेगा तो बेचूंगा, वरना नहीं, नुकसान खा के तो नहीं बेचूंगा। इसके अलावा दोस्तों दूसरा पॉइंट जो निकल करके आता है वो है fairly large number of buyers. तो बायर्स भी बहुत सारे हैं, कोई एक बायर डायरेक्टली मार्केट के डिमांड को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता। मतलब अगर एक ग्राहक चला भी गया दुकान से तो दूसरा आएगा जरूर। बहुत सारे बायर्स अवेलेबल हैं in this market, there are fairly large number of buyers. Consequently no single buyer can influence the price of the product by changing his individual demand. यानी कोई भी एक बायर जो है ना डायरेक्टली डिमांड को इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता। उम्मीद करता हूं दोस्तों दोनों ही पॉइंट आपने नोट डाउन किए होंगे, एकदम आसान पॉइंट है। Fairly fairly large number of sellers, large number of buyers, large number of sellers, large number of buyers. चलिए बढ़ते हैं आगे अगले पॉइंट की ओर। स्टार मार्क कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये आपको लिखना ही है बोर्ड एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आता है तो कभी भी कंफ्यूज नहीं होना है। monopoly अलग, मोनोपोलिस्टिक अलग, ये हमेशा दिमाग में फिट कर लीजिए क्योंकि दोनों क्वेश्चन अलग अलग हैं। कई बार मैंने बोर्ड पेपर्स चेक करते वक्त देखा है कि बच्चे घाई घाई में आंसर आता है लेकिन फिर भी घाई गड़बड़ में monopoly का आंसर मोनोपोलिस्टिक में लिख देते हैं, मोनोपोलिस्टिक पूछा है तो monopoly के फीचर्स लिख देते हैं। तो ये गड़बड़ नहीं करनी है, आपको पढ़ना है ठीक से कि भैया फीचर्स ऑफ मोनोपोलिस्टिक बोला है तो ये सिंगल सेलर वाला नहीं है, सिंगल सेलर monopoly में होता है, यहां पर होता है प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन। जी हां, प्रोडक्ट जो है दूसरे के मुकाबले थोड़ा सा अलग है, थोड़ा सा हटके है, थोड़ा सा अलग पैक किया गया है, थोड़ा सा कलर साइज शेप में अलग हो सकता है, यानी प्रोडक्ट एकदम सेम नहीं है, थोड़ा सा डिफरेंट जरूर है। Product differentiation is the main feature of monopolistic competition. In this market there are many firms producing a particular product, यानी बहुत सारे कपड़े की दुकानें मिल जाएंगी, बहुत सारे मोबाइल शॉप्स मिल जाएंगे, सबके पास कुछ अलग होगा, सबके पास कोई अलग मॉडल होगा, सबके पास कोई अलग ब्रांड का होगा, but the product of each firm is in some way differentiated from the product of every other firm in the market. This is known as product differentiation. Product differentiation may take the form of brand names, यानी अमूल के प्रोडक्ट्स अलग हैं, मनाली के प्रोडक्ट्स अलग हैं, इसके अलावा आप ब्रिटानिया के प्रोडक्ट्स अलग मिलेंगे आपको, पतंजलि के प्रोडक्ट्स अलग मिलेंगे, कोलगेट का ब्रांड अलग है। यानी भले ही सब टूथपेस्ट बना रहे हैं लेकिन नाम अलग है, ब्रांड अलग है, कलर अलग है, स्टाइल अलग है, शेप अलग है, ट्रेडमार्क अलग है, पेक्युलरिटी ऑफ पैकेज और container, shape, quality, cover design, colour etcetera. This means that the product of firm may find close substitute, यानी सब्स्टिट्यूट तो होगा लेकिन एकदम परफेक्ट नहीं होगा, and that is why cross elasticity of demand is very high. यानी अगर किसी एक ने दाम बहुत कम कर दिया ना तो भैया डिमांड जो है वो हट सकता है, तुरंत ज्यादा डिमांड उस प्रोडक्ट की हो सकती है। तो क्रॉस इलास्टिसिटी बेहद ज्यादा है। हमने देखा है पतंजलि जब लॉन्च हुआ तो बहुत लोगों ने पतंजलि को पसंद किया, बहुत सारे लोग पतंजलि के आयुर्वेदिक प्रोडक्ट के चपेट में गए, बहुत सारे लोग उसको डिमांड करने लगे और दूसरे जो सिमिलर टाइप के प्रोडक्ट्स थे उनकी डिमांड कम हो गई थी। तो क्रॉस इलास्टिसिटी जो है इस टाइप ऑफ मार्केट में, मोनोपोलिस्टिक में बहुत ज्यादा हाई होती है। For example mobile handset, cold drinks etcetera. तो आप देखिए मोबाइल हैंडसेट में भी जो आपको सही लगता है उस टाइम पे, जब आप चार पांच मोबाइल फोन देख रहे हैं, आपको लगता है यार ये सही है, बजट में भी बैठ रहा है, इसके अंदर ये खास फीचर भी है, इसका कैमरा भी अच्छा है, तो मैं ये वाला उठा लेता हूं, ये वाला जो है ये मेरे काम का है। तो इस प्रकार से आप डिस्कस करते हुए डिसाइड कर लेते हैं, क्योंकि प्रोडक्ट जो है वो भले ही सिमिलर टाइप का है लेकिन डिफरेंशिएशन तो उसमें है। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये पॉइंट आपको समझ आया होगा। बढ़ते हैं आगे, अगला पॉइंट बहुत ही आसान सा, फ्री एंट्री and exit. यानी यहाँ पर कोई रोक टोक, कोई बैरियर्स, कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं है। monopoly में रेस्ट्रिक्शंस होते हैं, वहाँ पर बैरियर्स होते हैं, लेकिन यहाँ पर मोनोपोलिस्टिक में ऐसा नहीं है। Under monopolistic competition there is freedom of entry and exit. यानी अगर आपको लगता है कि बिजनेस अच्छा कर सकता हूँ तो एंट्री कर लीजिए, अगर आपको लगता है नुकसान हो रहा है, लॉस हो रहा है, तो आप एग्जिट भी कर सकते हैं। That is, new firms are free to enter the market if there is profit. Similarly they can leave the market if they find it difficult to survive. तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों अगर आ, आपको ये पॉइंट समझ में आया है तो आप जरूर इस वीडियो को अभी तक लाइक कर रहे होंगे, देख रहे होंगे और नोट डाउन जरूर कर रहे होंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। Free entry, free exit, free entry, free exit. इसके अलावा अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है पांचवा पॉइंट, सेलिंग कॉस्ट, बेचने का भाव। याद रखिए दोस्तों, सेलिंग कॉस्ट के अंदर सारे खर्चे आ जाते हैं, सारे खर्चे, एडवर्टाइजिंग का खर्चा, न्यूज़पेपर में ऐड देने का, रेडियो टेलीविजन पे ऐड देने का खर्चा, जो भी फ्री सैंपल डिस्ट्रीब्यूशन का खर्चा, ये सारा खर्चा मिला करके आप एक बेचने का भाव तय करते हैं, क्योंकि उससे ही तो आपको मुनाफा मिलने वाला है। Selling cost are peculiar in monopolistic competition only, यहाँ पर ही इसके मायने हैं, इसी टाइप ऑफ मार्केट में इसके मायने हैं। It refers to the cost incurred by the firm to create more demand for its product and thus increase the volume of sales. It includes expenditure on advertisements, radio and television broadcast, hoardings, exhibitions, window display, free gifts and free samples, etc. यार इसके अंदर सब कुछ जोड़ कर ही बेचा जाता है, क्योंकि कोई भी नुकसान खा के या डिस्काउंट अननेसेसरी देके तो नहीं बेचने वाला है। And that is why selling cost is peculiar, very important. Peculiar म्हणजे खूपच महत्वाचं, बहुत इंपॉर्टेंट है monopolistic competition के अंदर। बढ़ते हैं दोस्तों अगले दो पॉइंट्स की ओर। आखिरी दो पॉइंट्स, क्लोज सब्स्टिट्यूट्स। हमने मीनिंग के अंदर और डेफिनेशन के अंदर भी पढ़ा। हमें चेंबरलेन भाई साहब ने कहा कि भैया डिफरेंट ब्रांड्स हैं सोप्स के, टूथपेस्ट के, तो यहाँ पर कंपटीशन बहुत है, क्लोज सब्स्टिट्यूट तो मिल ही जाएगा, परफेक्ट भले नहीं होगा, एकदम परफेक्ट नहीं होगा, लेकिन क्लोज सब्स्टिट्यूट्स तो जरूर होंगे। इसके अलावा आखिरी पॉइंट की बात करें तो यह है कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रुप। हम, अ, सिमिलर, अ, काइंड ऑफ चीजें प्रोडक्ट, अ, प्रोड्यूस करने वालों को इंडस्ट्री मानते थे पहले। यहां पर चेंबरलेन ने एक नया वर्ड यूज किया है, या हम कह सकते हैं एक नया सिस्टम इजाद किया है, जिसे हम कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रुप के नाम से जानते हैं। Under monopolistic competition Chamberlin introduced the concept of group in place of industry. मतलब इंडस्ट्री की जगह अब हम कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रुप फॉलो कर रहे हैं। Industry means the number of firms producing identical products, यानी सेम टाइप के प्रोडक्ट्स जो लोग बना रहे हैं, यानी दवाइयाँ बना रहे हैं तो वो एक ग्रुप है, मोबाइल फोन बना रहे हैं तो एक ग्रुप है, सीमेंट इंडस्ट्री वाले एक ग्रुप है। तो a group means a number of firms producing differentiated products which are closely related. For example, group of firms producing medicine, automobile वाले एक ग्रुप में, मोबाइल फोन वाले एक ग्रुप में, ऐसे जो सिमिलर टाइप ऑफ प्रोडक्ट्स बना रहे हैं उनका एक ग्रुप बना दिया जाता है। इसी को कहते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रुप। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये सारे फीचर्स आज आपको समझ आए होंगे। Fairly large number of sellers, fairly large number of buyers, free entry exit, product differentiation, selling cost, close substitutes and concept of group. जरूर नोट डाउन कीजिएगा, लिख करके प्रैक्टिस कीजिएगा। हम ऐसे ही वीडियोस लगातार आपके लिए लेकर आते रहेंगे और चैनल पर आप अपना प्यार बरकरार रखिए, ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स तक पहुंचाइए। हम मिलेंगे फिर एक बार कुछ और नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए do like, share and subscribe.